हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। आज हमारा sunday QnA है जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करता हूँ। अगर किसी का क्वेश्चन छूट जाता है then I am really sorry for that, लेकिन सबके क्वेश्चंस यहाँ लेना पॉसिबल नहीं है। फिर भी मैक्सिमम लोगों के क्वेश्चंस मैं यहाँ पे लेके आता हूँ और जिन लोगों के छोड़ देता हूँ वो लोग जाके प्लीज़ चेकआउट कीजिए हमारे चैनल को, जहाँ पे आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल जाएगा। बहुत लोग बैटरी हेल्थ से रिलेटेड पूछते हैं, बहुत लोग ई सिम से रिलेटेड पूछते हैं, बहुत लोग फॉरेन के आईफोन्स खरीदने से पूछते हैं, तो सभी के आंसर वहाँ पे आपको मिल जाएंगे। टाइम स्टैम्प भी है, हो सकता है यहाँ पे जो है टाइम लाइन पे आपको देखने मिले, नहीं देखने मिले तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लेना, वहाँ पे आपको सब टाइम स्टैम्प जो है देखने मिल जाएंगे। पहला क्वेश्चन पूछा है असद फतेहमंद ने, ये बोलते हैं क्या सेलबडी का गोल्ड iPhone जो है वो value for money है, लेने लायक है या नहीं? मैंने बीच में जो लग्जरी iPhone का वीडियो बनाया था अभी पड़ा हुआ है यहीं पे, अभी तक मैंने जो है उसको रिटर्न नहीं दिया है, तो क्या वो iPhone जो है value for money है या नहीं लेने के लिए? देखिए, अगर आप गोल्ड और लग्जरी आईफोन्स लेना चाह रहे हैं तो आपके लिए शायद value for money हो सकता है, क्योंकि उसका प्राइस जो है ज़्यादा नहीं है। आप कुछ यूनिक स्टेटमेंट जो है आप बनाना चाह रहे हैं सोसाइटी में आपका फ़ोन कैरी करके, तो शायद आपके लिए value for money हो सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से value for money नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि यहाँ पे कुछ फीचर्स जो है इसमें आपको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है, जैसे आपको जो है वहाँ पे वायरलेस चार्जिंग नहीं मिलती मैगसेफ वाली। दूसरी चीज़ आपको नहीं मिलती वो है वाटर प्रूफिंग। अब यहाँ पे इसके अलावा अगर लुक की बात करें तो लुक सब्जेक्टिव है, किसी को अंडरस्टेटेड लुक चाहिए रहता है जो कि रेगुलर आईफोन्स में उनको मिल जाता है, किसी को जो है थोड़ा फ्लैशी प्रोडक्ट इस्तेमाल करना होता है तो वो लोग उस टाइप के फ़ोन्स के लिए जा सकते हैं। लेकिन फिर उस टाइप के फ़ोन्स के लिए अगर जाना ही है तो फिर और महंगे वाले जो होते हैं 5 लाख 6 लाख वाले, उसके लिए जाइए, तब जाके कुछ जो है वो चीज़ उठ कर दिखेगी। अदरवाइज़ ये जो सेम प्राइस में मिल रहा है वो शायद मुझे ऐसा लगता है कि इतना कोई ख़ास नज़र नहीं आए। अगला क्वेश्चन पूछा है दोस्तों श्याम ने। श्याम बोलते हैं apple music में lossless और स्पेशल ऑडियो का ऑप्शन अभी तक देखने को नहीं मिला, सेटिंग में जाके भी देखा अभी वहाँ भी नहीं आया है, मुझे सब्सक्रिप्शन लेके रखा है मैंने, और India में कब तक ये फीचर आएगा? तो ये फीचर India में आएगा फेजेस में, रोल आउट हो रहा है फेजेस में, एक एक कंट्री करके जो है एप्पल उसको रोल आउट करे जा रहा है, और India के अंदर ये फीचर जो है आने के लिए थोड़ा वक्त लग रहा है। और ये फीचर जो है मुझे ऐसा लगता है कि जब ऑफिशियल iOS 15 release होगा उस टाइम तक ये फीचर आपको देखने मिलेगा, जो कि होगा मे बी सितंबर अक्टूबर नवंबर में, जब नए iPhone जो है वो लॉन्च होंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अब्दुल राफे का, ये बोलते हैं कि मेरे पास iPhone टेन एस मैक्स है, कोरियन मॉडल है, उसमें FaceTime और iMessage नहीं चल रहा है। सेटिंग में जाके जब मैंने नंबर सेट करने की कोशिश की तो वहाँ पे वेटिंग फॉर एक्टिवेशन लिखा आ रहा है, सोल्यूशन बताइए। देखिए, आपके किसी भी iPhone के अंदर अगर iMessage या FaceTime सेटअप नहीं हो रहा है, बहुत लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा है आज के QnA के अंदर ही, तो इनका क्वेश्चन मैं ले रहा हूँ। यहाँ पे ये चीज़ इसलिए होती है क्योंकि हम लोग जो है जनरली जैसे जियो का कोई प्लान लेते हैं या एयरटेल का प्लान लेते हैं, उसमें क्या करते हैं हम लोग एक कॉम्बो ऑफर लेते हैं जहाँ पे हमको इंटरनेट का जो डेटा होता है वो, उसके बाद कॉलिंग मैसेजेस जो है सब फ्री मिल जाते हैं। लेकिन हमारा जो मेन बैलेंस होता है वो जो है वहाँ पे ज़ीरो रहता है, क्योंकि हमको ज़रूरत ही नहीं पड़ती कि दिन के 100 एसएमएस मिल जाते हैं। अब एप्पल का FaceTime iMessage अगर आपको एक्टिवेट करवाना है तो वहाँ पे जो है 5 रुपये का एक मैसेज जो है वो सेंड होता है इंटरनेशनल मैसेज जो कि आपके मेन बैलेंस में से कट होता है। क्योंकि मेन बैलेंस जीरो होता है तो वहाँ पे वो एसएमएस जाता नहीं है, वो वेरिफिकेशन होता नहीं है और आपका FaceTime iMessage शुरू नहीं होता है। इसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो मैंने बना के रखा है, अगर आपको मेरी बात जो है अभी समझ में नहीं आ रही तो आप गूगल पे या यूट्यूब पे सर्च करेंगे तो आपको मेरा वीडियो मिल जाएगा। आगे नबील डाल देना तो आपको मेरा वीडियो मिलेगा, उसके अंदर आपको समझ में आ जाएगी ये बात। अगला क्वेश्चन है सिम कैट का। ये बोलते हैं मैंने MacBook एम वन वाला जो है वो लेके रखा है कि मैं फ्रस्ट्रेट हो रहा हूँ, कितना ईजिली ये डर्टी हो जाता है, स्क्रैचेस हो जाते हैं, क्या मुझे कोई स्किन लेना चाहिए, आप क्या रिकमेंड करते हैं? देखिए डर्टी होने का तो सवाल नहीं उठता, अगर आप क्लीन एनवायरनमेंट में यूज़ करते हो तो डर्टी होने का सवाल नहीं होता, क्योंकि यहाँ पे मैं घर पे यूज़ करता हूँ, ऑफिस में यूज़ करता हूँ, कभी ट्रैवल में यूज़ करता हूँ, किसी भी एनवायरनमेंट में वहाँ पे डर्ट डस्ट जो है नहीं आती, तो ऑब्वियसली बात है कि वहाँ पे जो है स्क्रैचेस या डस्ट आने का सवाल नहीं उठता। अब हो सकता है आपका कोई साइट वर्क होगा, हो सकता है आप कोई इंटीरियर्स के साइट पे या फिर जो है कोई कंस्ट्रक्शन साइट पे काम कर रहे होंगे, तो उस केस में, या फिर कॉलेज आप ले जाते होंगे जहाँ पे बहुत ज़्यादा डस्ट होगा, तो उस केस में डस्ट और स्क्रैचेस तो आएंगे ही, क्योंकि उस टाइप के एनवायरनमेंट में आप लेके जा रहे हो। तो आप उसके लिए क्या कर सकते हैं, जो मैं MacBook के लिए स्लीव या बैग इस्तेमाल करता हूँ उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बहुत ही अच्छा और रगेड बैग है, पहले भी मैं कुछ वीडियोस में बता चुका हूँ, वो वाला जाके ले लीजिए। थोड़ा सा महंगा आपको लग सकता है, लेकिन आपके MacBook को बहुत अच्छे से प्रोटेक्ट करता है, उसमें डस्ट वगैरह नहीं जाती और आपके MacBook को अगर कहीं धक्का लग जाए तो उससे भी वो उसको बचाता है, जो कि बहुत ज़रूरी है आपके MacBook को सेफ रखना। इसके अंदर आप रखेंगे, साफ सुथरा रखेंगे तो कोई जो है फ़र्क आपको नहीं पड़ना चाहिए, स्क्रैचेस वगैरह इजीली उस पर नहीं आते, सब डिपेंड करता है आपका यूजेज कैसा है उसके ऊपर। अगला क्वेश्चन है गेमर गाय का, ये बोलते हैं आपकी फेवरेट कार कौन सी होती है, diesel engine वाली या petrol engine वाली? Diesel engine वाली कार ही मेरी फेवरेट होती है, क्योंकि उसमें होता है बहुत ज़्यादा टॉर्क लो एंड के अंदर। पेट्रोल मोटर के अंदर थोड़ा अलग होता है, diesel मोटर के अंदर थोड़ा अलग। ड्राइविंग स्टाइल आपको किस टाइप का पसंद है उस पर सब कुछ डिपेंड करता है। तो मुझे जो है डीजल वाला ज़्यादा पसंद आता है, क्योंकि पहले के जो डीजल होते थे बहुत ही स्लो और बहुत ही जो है स्लगिश, वैसा अभी के डीजल्स नहीं है, काफ़ी फास्ट है और काफ़ी फ्रूगल भी है, यानी कि फ्यूल एफिशिएंट भी होते हैं। और टर्बो चार्जर इन सभी diesel engine के अंदर आपको देखने मिलता है। petrol engine सभी में नहीं होता टर्बो चार्जर, कुछ कुछ सिलेक्टेड कार्स में उनके इंजन में होता है। तो यहाँ पे डीजल के अंदर जब टर्बो आप ऐड कर देते हो और लो एंड का अच्छा टॉर्क जब होता है तो उसको चलाने का मज़ा ही कुछ और होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों प्रियांशु का, ये बोलते हैं कि iPad हम बच्चों को देते हैं, मैं आपकी बात से सहमत हूँ कि देना चाहिए, लेकिन पेन और पेपर अगर यूज़ करेंगे तो शायद आंखों पर जो है जोर कम पड़ेगा और ज़्यादा इस्तेमाल करने से iPad को आंख ख़राब हो सकती है और हैंड राइटिंग में भी बहुत फ़र्क पड़ जाता है अगर कंटिन्यूस iPad में ही नोट टेकिंग करें तो। देखिए हैंड राइटिंग की बात मैं आगे करता हूँ। पहली बात रही आंखें ख़राब होने की, तो आंखें ख़राब पबजी खेलने से भी हो रही है, आंखें ख़राब जो है मोबाइल पे iPad पे गेम खेलने से भी हो रही है, जो कि हमारे घर के बच्चे ऑलरेडी कर रहे हैं। तो अगर पढ़ाई के लिए वो ये सारी चीज़ों का इस्तेमाल करे तो मुझे नहीं लगता कि उसमें कोई भी फ़र्क जो है पड़ना चाहिए। इनफैक्ट अच्छी बात है कि वो सब चीज़ों पे वो पढ़ रहे हैं। डेफिनेटली पेन और पेपर लेके जब वो पढ़ेंगे तो शायद आंखों पे उतना स्ट्रेन नहीं पड़ेगा जितना एक iPad पे पड़ता है, लेकिन अब ये कॉम्प्रोमाइज़ हमको करना ही पड़ेगा क्योंकि अभी सब चीज़ें ऑनलाइन हो गई।
रही बात हैंड राइटिंग की, तो देखिए कोई फ़र्क नहीं पड़ता आपकी हैंड राइटिंग कितनी खूबसूरत है कितनी बदसूरत है, लाइफ में आप सक्सेसफुल हो रहे हो, क्या काम कर रहे हो आगे जाके, वही सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जब हम लोग भी स्कूल में थे तो पूरा स्ट्रेस जो है हैंड राइटिंग सुधारने के ऊपर और किसको जो है ज़्यादा टेबल्स याद होते हैं उसके ऊपर रहता था। हमारे टीचर्स भी बोलते थे अरे वो अमेरिका के बच्चे जो होते हैं वो टेबल्स उनको याद ही नहीं होते, उनको स्कूल में कैलकुलेटर दे दिया जाता है, और हमारे India के बच्चे वाह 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 पूरे जो है टेबल्स उन लोग याद रखते हैं, आप लोग टेबल्स याद करो आपका दिमाग बहुत शार्प होगा। सही बात है, टेबल्स याद करने से दिमाग शार्प होता है, लेकिन मुझे लगता है कि दिमाग का वो पावर, वो हमारे ब्रेन का जो पावर है वो टेबल्स याद करने से ज़्यादा बड़े बड़े प्रॉब्लम सॉल्विंग और बड़े बड़े चीज़ों के ऊपर फोकस करने में होना चाहिए। कैलकुलेटर जब हमने बना लिया अपनी सहूलत के लिए तो क्यों ना कैलकुलेटर का इस्तेमाल करके वो टेबल जो है उस पर सॉल्व कर दिए जाए और कैलकुलेशन जो है उस पर किया जाए। क्योंकि वैसे भी आप इंजीनियरिंग में जाते हो तो आपको पेन और पेपर और दिमाग से आप सारे कैलकुलेशन नहीं कर सकते, आपको साइंटिफिक कैलकुलेटर का इस्तेमाल करना ही है। जब आगे जाके करना ही है तो यहाँ पे इतनी जो है मगजमारी क्यों करना है। मेरा सजेशन यही है कि iPad पे नोट टेकिंग जो है वो अच्छी चीज़ है, हैंड राइटिंग की ज़्यादा परवाह मत करो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वैसे भी जो ज़्यादा क्वालिफाइड डॉक्टर्स होते हैं उनकी हैंड राइटिंग कैसी होती है आप लोग जानते ही है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अनिमेश का। अनिमेश बोलते हैं लोकेशन हमेशा ऑन रखने से बैटरी पे कुछ असर होता है क्या? मैं हमेशा उसको ऑफ रखता हूँ। देखिए हमेशा ऑफ रखने से आपका काम नहीं चलेगा। बहुत सारे एप्लीकेशन ऐसे होते हैं जिसमें लोकेशन ऑन करना ज़रूरी है। कंप्लीटली ऑफ कर देंगे तो आपको बहुत सारे चीज़ों में रेस्ट्रिक्शन पड़ जाएगा। गूगल मैप्स आप कैसे यूज़ करेंगे, या एप्पल मैप्स कैसे यूज़ करेंगे, आप ओ एल एक्स पे ऐड डाल रहे हैं या लोकल आपका सर्च करें तो वो आप कैसे करेंगे, तो वहाँ पे लोकेशन जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो लोकेशन कंप्लीटली ऑफ मत करो। लोकेशन कैसे सेटिंग्स करना है, क्या करना है, मैंने कई वीडियोज़ में बना के आपको बताया हूँ, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। उसके मुताबिक आप लोकेशन सर्विसेज में कुछ चीज़ों को ऑफ कर सकते हैं जो मे बी आपको एड सर्विंग के लिए इस्तेमाल की जाए या आपको ट्रैक करने के लिए इस्तेमाल की जाए, उसको ऑफ रखिए। अदरवाइज लोकेशन को ऑन रखिए, कंप्लीटली आप ऑन रख सकते हैं और वो सेटिंग जो है इंडिविजुअली जाके ऑफ कर सकते हैं। बैटरी पे असर होने की बात ऐसी है कि बैटरी पे डेफिनेटली हर जो चीज़ आप ऑन करेंगे फ़ोन के अंदर उसका बैटरी पे कुछ ना कुछ असर होगा, लेकिन बैटरी पे असर सोचकर अगर आप फ़ोन को ही अच्छे तरीके से यूज़ नहीं करेंगे तो फ़ोन रखने का फिर फ़ायदा ही क्या है। अगला क्वेश्चन है आदित्य का। ये बोलते हैं कि मैं अगर अपने iPhone 12 को एस ट्वेंटी का सैमसंग का एस ट्वेंटी प्लस है उसके फास्ट चार्जर चार्ज करता हूँ तो स्लो चार्ज होता है, वहीं पे एस ट्वेंटी प्लस जो है उसको चार्ज करता हूँ तो फास्ट चार्ज होता है। ऐसे क्यों है? क्या मुझे बीस वाट का अलग से एप्पल का दो हज़ार का चार्जर लेना ही पड़ेगा क्या? ऐसा नहीं कि एप्पल का ही चार्जर आपको लेना पड़ेगा, नहीं, कोई भी पी डी चार्जर जो कि पावर डिलीवरी उसका जो है शॉर्ट फॉर्म पी डी होता है वो वाला चार्जर आपको लेना ज़रूरी है, क्योंकि सैमसंग का चार्जर में भी आपका पीडी चार्जर नहीं है तो आपके iPhone में जो फास्ट चार्जिंग की टेक्नोलॉजी वो पीडी बेस्ड है, तो पीडी चार्जर आपको लेना पड़ेगा। आप दो हज़ार वाला लो, हज़ार वाला लो, पाँच सौ वाला लो, लेकिन पीडी चार्जर देख के लो। अगला क्वेश्चन है दोस्तों उज्जवल अग्रवाल का, बोलते हैं iPad जो है students जो स्कूल के होते हैं उनके लिए कंप्लीटली यूजलेस है। iPad जो है बस इसलिए लेना है कि किसी के पास iPad है तो पीयर प्रेशर के अंदर, ग्रुप के प्रेशर के अंदर बच्चे iPad ले लेते हैं। मेरे ओपिनियन में लैपटॉप जो है वन स्टॉप सोल्यूशन है सभी students का इंस्टेड ऑफ iPad, और लैपटॉप के ऊपर बहुत ज़्यादा चीज़ें कर सकते हो iPad के मुकाबले, और आजकल जो टच स्क्रीन वाले लैपटॉप भी अवेलेबल है, तो मेरे हिसाब से आपका जो लास्ट आंसर है वो मिसगाइडिंग है और मिसलीडिंग है। सब लोग iPad अफोर्ड नहीं कर सकते। अभी आप बात कर रहे हो टच स्क्रीन वाले लैपटॉप की, तो टच स्क्रीन वाले लैपटॉप क्या बीस तीस हज़ार रुपये में आते हैं, ऑलमोस्ट जो है लाख रुपए टच करते हैं या maybe sixty seventy thousand eighty thousand, और बहुत ही घटिया टच इंटरफेस होता है विंडोज़ के लैपटॉप का, आप जाके देख लीजिए। इसलिए एप्पल ने आज तक जो है अपने मैक सीरीज़ के अंदर टच को इंट्रोड्यूस नहीं किया है। iPad जो है टच बेस्ड सिस्टम पे काम करता है और मैक जो है अलग काम करता है। विंडोज़ के अंदर इतने सक्सेसफुल नहीं है टच स्क्रीन वाले लैपटॉप। रही बात आप बोल रहे हैं कि iPad लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, तो iPad आपको आज छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये में या मे बी तीस हज़ार रुपये के अंदर iPad एट जनरेशन लेटेस्ट वाला मिल जाता है। कौन सा लैपटॉप आपको तीस हज़ार रुपये में मिलता है जो सिमिलर परफॉर्मेंस आपको देगा? तो आपकी बात जो है कंप्लीटली मिसलीडिंग और मिसगाइडिंग है। मुझे मिसगाइड और मिसलीड करके क्या टिम कुक आके मुझे थोड़ी मेरे जेब में पैसा डालने वाला है। जो सच है वो मैं बता रहा हूँ। यहाँ पे तीस हज़ार रुपये का जो iPad है और तीस हज़ार रुपये का जो लैपटॉप है, दोनों का आप कंपेरिजन करके देखिए। तीस हज़ार रुपये का लैपटॉप अगर आप बच्चे को दिला दोगे तो उसका पढ़ने का दिल जो है वो बिल्कुल भी नहीं करेगा। और आपके सवाल का जो जवाब है यहाँ पे इस कमेंट के अंदर मिल जाता है जो कि किया है सुधांशु ने। ये बोलते हैं कि your statement is hundred percent correct, sixteen zero zero उन्होंने टाइम स्टैम्प भी लगाया। बोलते हैं मैं खुद iPad एट जनरेशन जो है तीन महीनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ, फुल्ली सेटिस्फाइड हूँ मैं iPad से और फुल्ली अमेज्ड हूँ। मुझे भी ऐसा लगता है कि iPad जो है वही लेना चाहिए लैपटॉप के आगे students को, और मैं जो है plus two second year college में हूँ। Your content is very nice. ठीक है, मेरा कंटेंट अच्छा है नहीं अच्छा है वो छोड़ दिए, सब्जेक्टिव है, आपको शायद नहीं पसंद आता होगा, लेकिन यहाँ पे जो एक iPad है वो ज़्यादा बेहतर टूल है students के लिए, डिपेंडिंग कि वो क्या पढ़ाई कर रहे हैं। स्कूल students और कॉलेज की जो रेगुलर क्लासेस होते हैं उसके लिए iPad एक अच्छा टूल है। एडवांस स्टडीज़ के लिए मेरे हिसाब से लैपटॉप जो है वो बहुत ज़रूरी होता है, और अच्छा हाई एंड का लैपटॉप लेंगे तो उसकी भी ज़रूरत आपको पड़ सकती है, क्योंकि इंजीनियरिंग के सॉफ्टवेयर और बहुत सारे ऐसे सॉफ्टवेयर होते हैं जो iPad पे नहीं चलते। अगला क्वेश्चन है दोस्तों सुब्रजीत मलिक का, ये बोलते हैं कि Airpods की warranty एक्स्ट्रा लेने का एक ट्रिक आपने बताया था, वो वीडियो मुझे नहीं मिल रहा है, किस तरीके से मैं अपनी Airpods सेकंड जनरेशन की warranty एक्सटेंड कर सकता हूँ फ्री ऑफ कॉस्ट। मतलब मैंने एक ट्रिक एक्चुअली उसमें कैसी बताई थी कि Airpods जब आप लेते हैं तो क्योंकि Airpods iPhone या iPad की तरह एक्टिवेट नहीं होते तो उसकी warranty भी जो है ऑटोमेटिकली एक्टिवेट नहीं होती, उसको आपको मैनुअली करना पड़ता है जाके। तो मैनुअली warranty एक्टिवेट करने में कभी-कभी जो है आप आगे की डेट डाल देते हो तो आपको ज़्यादा warranty मिल जाती है। तो आप ट्राई कीजिए मैनुअली warranty अपडेट करने का। आपको क्या करना है, check coverage dot Apple dot com पर जाना है, वहाँ पे अपने Airpods का सीरियल नंबर एंटर करना है। सीरियल नंबर एंटर करने के बाद आपको वहाँ पे बता देगा कि आपकी जो परचेज डेट है वो वैलिडेटेड नहीं है, तो उसको वैलिडेट करने के लिए आप वहाँ पे एक परचेज डेट डाल सकते हैं। अगर वो वहाँ पे सिलेक्ट नहीं करता है, एक्सेप्ट नहीं करता है, फिर आपको आपके बिल के मुताबिक अपनी परचेज डेट डालनी पड़ेगी, फिर आपको ज़्यादा warranty नहीं मिलेगी। कभी कभी चांस ऐसा होता है कि वो एक्सेप्ट कर लेता है और आपको मे बी सिक्स मंथ्स की, टू मंथ्स की, थ्री मंथ्स की, कितने भी मंथ्स की एक्स्ट्रा warranty मिल सकती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हितेश कुमार का, ये बोलते हैं कि जब फ्यूचर में फाइव जी आ जाएगा कंप्लीटली और फाइव जी वाले फ़ोन्स ही ज़्यादा बिकेंगे तो उस टाइम पे हमको कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा एक चीज़ पे कि हमारा जो iPhone है, जो फ़ोन है उसको, क्योंकि वो 4G होगा तो लोग बोलेंगे, जो बायर होगा वो बोलेगा अरे भाई 4G है तो यहाँ पे हम तो 5G वाले फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो आपका फ़ोन हमको सस्ते में दे दो। देखो ऐसा कुछ भी नहीं रहता है। इनफैक्ट हर साल जब नए आईफोन्स निकल के आते हैं तो पुराने जो आईफोन्स है वो सस्ते होने की जगह महंगे हो जाते हैं। मतलब iPhone 12 सीरीज़ अगर आई तो 11 सीरीज़ सस्ती हुई, लेकिन अगर आप बहुत पुराने आईफोन्स देखेंगे तो वहाँ पे वो आईफोन्स जो है महंगे होते हैं, उनका डिमांड बढ़ जाती है, क्योंकि नए आईफोन्स को देख के लोगों के दिल में ख्वाहिश पैदा होती है कि वो iPhone ले। अब जाते लेने के लिए तो अस्सी हज़ार लाख रुपये का iPhone तो ले नहीं सकते, उसके बाद वाले आईफोन उनको पुराने लगते हैं, तो बहुत पुराने iPhone जो है वो ज़्यादा value for money लगते हैं। तो ऐसा ही होता है मार्केट में, जब फाइव जी वाले भी फोन आ जाएंगे, फाइव जी आ भी जाएंगे तो फाइव जी एक साथ जो है पूरे India में नहीं आने वाला है। इनफैक्ट वर्ल्ड में भी आप देखेंगे डेवलप कंट्रीज के अंदर जहाँ फाइव जी ऑलरेडी है तो वहाँ पर भी फाइव जी है पूरी तरह से एनेबल्ड नहीं। तो India के अंदर क्योंकि इतना बड़ा कंट्री है और अभी वो टेक्नोलॉजी यहाँ पे नहीं है तो आने के लिए बहुत टाइम लगेगा, तब तक शायद आपके फ़ोन का पूरा जूस निकाल चुके होंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों अजय वर्मा का, ये बोलते हैं MacBook एयर एम वन लिया है, उसके लिए मुझे एक माउस लेना है, कौन सा लूँ, छः से सात घंटा लैपटॉप पे इस्तेमाल करना है, ऑफिस यूज़ करना है, एडिटिंग वगैरह करना है, Magic Mouse टू लूँ या फिर लॉजिटेक का एम एक्स मास्टर थ्री। यूट्यूब पे बहुत सारी कंप्लेंट की वीडियो देखी है मैंने लॉजिटेक के माउस की कि लैग वगैरह होता है, तो कौन सा माउस लेना चाहिए। मेरे हिसाब से आपको दोनों भी माउस लेना चाहिए, आपको एप्पल का मैजिक ट्रैक पैड लेना चाहिए। मैं अपने मैक के साथ जो है मैजिक ट्रैक पैड इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैजिक ट्रैक पैड टू है शायद उसका नाम, और उसका लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वो जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो वो बेहतर है क्योंकि आपके MacBook के ऑलरेडी अंदर जो है एक ट्रैक पैड है जो कि बहुत अच्छे तरीके से काम करता है। तो एक्सटर्नल आप ट्रैक पैड लेंगे जो कि और बड़ा रहता है तो आपका हाथ आराम से उस पर घूम सकता है, और Magic Mouse के अंदर आपका हाथ जो है बहुत बुरी तरह से दर्द होगा क्योंकि उसका जो साइज़ है हाथ के हिसाब से जो शेप है वो सही नहीं है, इतना एर्गोनॉमिक नहीं है। और लॉजिटेक फिर वो थर्ड पार्टी वाली बात आ जाती, तो बेस्ट है आपके लिए एप्पल का मैजिक ट्रैक पैड। अगर आप लोग चाहते हैं कि मैजिक ट्रैक पैड और Magic Mouse का मैं कंपेरिजन वीडियो बनाऊँ, क्योंकि मुझे भी खुद को जब लेना था तो डिसीजन मेकिंग के लिए कोई अच्छा वीडियो देखने नहीं मिला, तो मुझे कमेंट में लिख के बताइए, मैं वहाँ पे वीडियो बनाने की कोशिश जरूर करूंगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों फ्रैंकी का, ये बोलते हैं कि भाई iOS 15 का बेटा टू जो है वो इंस्टॉल कर लिया है मैंने, तो ऑफिशियल आएगा तो डिलीट करके क्या ऑफिशियल version पे जा सकते कि नहीं। आप अगर हमारे चैनल से जुड़े और अगर मेरी ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह ज़रूर आपको जो है वीडियो बना के बताऊंगा कि ऑफिशियल version पे आप कैसे जा सकते हो बेटा version से। मैं हमेशा हर साल जब भी बेटा version पे हम लोग होते हैं मैं बताता हूँ कि वीडियोज़ में इस तरीके से बेटा version डाउनलोड करना है, फिर उसका फॉलो वीडियोज़ वगैरह बनाते रहते तो नए नए अपडेट्स बताता हूँ। तो फाइनली जब ऑफिशियल stable version आता है तो वो भी मैं बताता हूँ, कंप्लीट एक ट्यूटोरियल होता है हमारे चैनल के ऊपर iOS 15 के हर एक छोटे छोटे अपडेट का, तो चैनल से जुड़े रहिए, आपको इंशाल्लाह सब चीज़ देखने मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन है गुरप्रीत सोनी का, ये बोलते हैं मेरा Whatsapp एप्लीकेशन जो है ये हैंग हो रहा है पिछले एक वीक से अट्ठाईस जून के आसपास, तो क्यों हो रहा है बताइए। iPhone टेन आर है, ब्रांड न्यू है और अभी warranty के अंदर। देखो इसमें iPhone ten R warranty brand new इसका कोई लेना देना नहीं है। Whatsapp एक एप्लीकेशन है और उसमें बग्स आने ही आने हैं, जैसे सॉफ्टवेयर में बग्स आता है, iOS में बग्स आता है, वैसे Whatsapp में भी बग आता है। फिलहाल iOS 15 जो लोग चला रहे हैं उनका Whatsapp जो है स्टेटस देखने के टाइम पे हैंग हो रहा है। अगर आपने iOS 15 लिया है, डाउनलोड किया है, बेटा version है, कुछ बग्स रहेंगे तो Whatsapp में वहाँ पे बग्स होता है, और iOS 15 पे नहीं हो, iOS 14 पे हो तो भी वो Whatsapp का ही बग है। तो आप जो है ऐप स्टोर में चेक कीजिए, Whatsapp का कोई ना कोई अपडेट आएगा जिसके बाद वो सॉल्व हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों मोहम्मद अल्ताफ का, ये बोलते हैं कि जो MacBook कस्टमाइज्ड version लेते हैं, ज़्यादा रैम वाला, मे बी ज़्यादा एसएसडी वाला, तो क्या एप्पल बनाता है थर्ड पार्टी को बोलता है? नहीं, एप्पल ही बनाता है, थर्ड पार्टी को नहीं बोलता है। लेकिन क्योंकि वो इतना फास्ट सेलिंग प्रोडक्ट नहीं होता है और हाथों हाथ वो नहीं बिकता है, बहुत ही कम लोग होते हैं जो अपग्रेडेड version लेना चाहते हैं उनकी अपनी पर्सनल रिक्वायरमेंट की वजह से, तो वहाँ पे उनको वो कस्टमाइज करके दिया जाता है एडिशनल रैम और एडिशनल एसएसडी वगैरह लगा के। अगला क्वेश्चन है दोस्तों प्रथम शाह का, और ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मुझे लगा और इससे मुझे एक आइडिया भी आया एक वीडियो बनाने का, तो थैंक यू सो मच प्रथम। और यहाँ पे ये बोलते हैं क्या is it safe to charge iPhone, car में जो है चार्ज कर सकते हैं कि iPhone कितने वाटेज जो है मैक्सिमम सपोर्ट करता है और क्या प्रिकॉशन हमको लेना चाहिए। देखिए कार में आपको बेसिकली एक ही प्रिकॉशन लेना है, एक प्रिवेंशन आपको जो है ध्यान रखना चाहिए उस चीज़ का, वो ये है कि कार जब आप चार्जिंग पे लगाए फ़ोन, उस टाइम पे कार आपकी जो है ओवर हीट हुई हुई ना रहे अंदर से, यानी कि ग्रीन हाउस इफेक्ट होता है कार के अंदर, कांच ज़्यादा होने की वजह से, धूप की वजह से कार अंदर से बहुत ज़्यादा हीट हो जाती है, जिसमें आपका फ़ोन ख़राब भी हो सकता है, बैटरी को डैमेज होता है। तो जब कार अंदर से बहुत ज़्यादा गर्म हो तो उस टाइम पे चार्जिंग पे मत लगाइए। वैसे कोई भी अच्छे कंपनी का जो कार का चार्जर है iPhone के लिए या स्मार्टफोन के लिए, वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और मैक्सिमम वाटेज आपका iPhone जो लेता है, अगर 12 सीरीज़ वगैरह है तो 20 वॉट है, इससे कम वाटेज ही आउटपुट देने वाले चार्जर्स जनरली कार के लिए होते हैं। तो कोई भी चार्जर इस्तेमाल कीजिए, it is safe as long as it is branded और उस पर warranty वगैरह है और सेफ है, सर्टिफाइड है। और बाकी आपको ध्यान ये रखना है कि कार में गर्मी ना हो। इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन है मोहन का, और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन मुझे लगा यहाँ पे। ये एक जो है जनरल प्रॉब्लम है, छोटी सी प्रॉब्लम है जिसका सोल्यूशन बहुत ही ईजी है और ये स्कूल वालों को भी समझना चाहिए। यहाँ पे इनका क्वेश्चन ये है कि आपने iPad के बारे में समझाया, बहुत अच्छा लगा, लेकिन अभी ऑनलाइन क्लासेस चल रहे हैं जिसमें स्कूल वाले Whatsapp के जरिए से फाइल सेंड करें, तो Whatsapp तो iPad में चलता नहीं, तो किस तरीके से कौन सा डिवाइस हमको यूज़ करना चाहिए, क्या करना चाहिए। मेरे हिसाब से आपको आपके जो बच्चों के स्कूल वाले हैं उनको जाके समझाना चाहिए कि भाई गूगल क्लासरूम वगैरह ये जो चीज़ें हैं इसका इस्तेमाल करें फाइल सेंड करने के लिए, ऑनलाइन क्लासेस के लिए, Whatsapp का इस्तेमाल ना करें। अब बच्चे क्या Whatsapp इस्तेमाल करेंगे, अब बच्चों के लिए अलग फ़ोन अलग नंबर ये लेना पॉसिबल नहीं है। तो स्कूल वाले भी जो है सेंसलेस बिहेवियर करते रहते हैं, जिसकी वजह से ये पेरेंट्स को प्रॉब्लम आती है। आप लोग उनको जाके समझाइए कि भाई देखिए गूगल क्लासरूम है, ये गूगल ने बनाया है ऑनलाइन क्लास लेने के लिए, ये यूज़ कीजिए, अपना कोई खुद का एप्लीकेशन बना के यूज़ कीजिए या कोई और चीज़ यूज़ कीजिए जिस पे बच्चे जो है अच्छे तरीके से इस्तेमाल कर सके और स्टडी कर सके। Whatsapp के जरिए से भेजने का जो है कोई मतलब नहीं रहता है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा sunday QnA. उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आएगा। पसंद आएगा तो उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, और फ्यूचर के QnA के लिए कुछ भी आपके दिल में सवाल है तो नीचे कमेंट्स में लिख के मुझे जरूर बताइए। Thank you so much for watching this video. Good bye.